हर साल की भाती जम्शेथ पूर्ट ट्रक्टर और अंतरगत 17 सेप्टेंबर को बिस्क्रमक पुया होती है जिसको हम लोग काफी धुमडाम से मनाते हैं उसी के ये में 19 तारिक को हमने सांस्कृतिक प्रोगाम रखा है जिसके चिप्ठी हमने आज जिसको सबको द्याज चिप्ठी दिया हूं और हमारी क्योंकि बैवसाइक कैसे आगे चले उस पर भी हमने अभी बात रखना है चुकि गारी का दाम बिगत काफी हर पार्ट का भंगाई काफी तेजीं बढ़ा है तेकि गारी का भारा जो है पहले से काफी कम होते जाए प्रति कम होने के कारण सबसे कम इसलिए हो रहा है कि गारी के जो निया गारी का दाम बर रहा है उसमें 28% और 28% का Input बड़िवे ट्रांसपोर्टर का मिलता है हम छोटय-छोटय गारी मालिक जो दो गारी चार गारी पांच गारी लिये हैं उनको GST का इंपूट आउटपूट नहीं मिलता है इसमें एक गारी में करीब करीब 50 लाग उसका लागत परती है 50-50 लाग रुपईया और जिसका 28% GST करीब एक गारी में 13-14 लाग रुपईया का GST बरेवरे टांस्पोर्टर को मिलता है ज हमें उसका भुगतना पर रहा है चुकि हमें भी कम रेट में मजबूरन गारी को ढोना पर इसे करना हमें टायर नहीं जुड़ता है और आगे टायर में 80% GST है उसको टायर में भी बेनिफिट मिलता है जिस अगर 50,000 की टायर है तो उसको 32 में टायर मिलता है कि सारा समस्या क कैसे क्या करना है इसको सरकार को आपके माध्यम से सरकार तक यह बात पहुचना चाहिए या तो GST खतम हो जाए या तो GST का एक ऐसा पार्ट हो कि 9% GST हो जिसका आउटपुट नहीं मिले किसी को ब्रेकों भी नहीं मिले हमको जब नहीं मिलता है किसी को नहीं मिले सरकार उस आपकी कुमिनिया भी बढ़तेंगी यह देखिए सर एवन क्वालिटी का सेमेट लगा रहा हूं मैं मजबूती का सारा ठेका हम ही लिए है का अरे बोडी भिदाउट स्ट्रॉंग बोन किस काम का एदेखिए मजबूत घर चाहिए तो अच्छे सिमेंट के साथ अच्छा सरिया भी लगाईए तब ही तो ऐसा घर बनेगा जो पीडिया परते तो कौन से टीमटी लगाए अरे एक ही तो है भारत का सबसे भरोसे मन सलूजा गोल्ड टीमटी बार्स एक्स्ट्रा स्ट्रॉंग हायर और कोईक रिजिस्टेंस फ्लेक्सिबल बेढ़ बांडिंग विद सिमेंट और सालों का भरोसा निर्मान में मजबूती चाहिए तो अच्छे सिमेंट के साथ लगाए सिर्फ सलूजा गोल्ड टीमटी आब सही पकड़े हो कॉन्ट्राक्टर बाबू सलूजा गोल्ड टीमटी बार मजबूती सब कुछ है